नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश मानव और आप देख रहे हैं Expressnewsbharat, जिद सच दिखाने की। आज उत्तर प्रदेश से एक और सच आपको दिखाने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले में एक संदिग्ध परिस्थितियों में एक व्यक्ति का एक घर में शव पाया गया। क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट।
बता दें कि मामला रजबपुर थाना क्षेत्र के गांव फैयाज नगर का है, जहां के रहने वाले 25 वर्षीय शिवम मान पुत्र स्व धर्मेंद्र सिंह अपने छोटे भाई सत्यम के साथ रहता है। बताया जाता है कि शिवम मान काल चार बजे से घर से नदारद था। आज सुबह सत्यम अपने भाई शिवम मान को उठाने पहुंचा तो देखा कि उसका भाई कमरे में बेड से नीचे मृत अवस्था में पड़ा हुआ है, जिसके सिर पर चोट का निशान था, खून बह रहा था और नाक पर भी चोट के निशान थे, हाथ पर तार से बंधे हुए निशान थे। यह देखकर उसकी चीख निकल गई। गांव के लोग दौड़कर पहुंचे और मर्डर की सूचना गांव में आग की तरह फैल गई। सूचना पर थाना प्रभारी शरद मालिक पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट को मौके पर बुला लिया गया। सीओ धनौरा सत्येंद्र कुमार भी मौके पर पहुंचे और थाना प्रभारी और फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट से मालूमात की तो पता लगा कि मृतक के पिता और मां सविता देवी की भी मौत हो चुकी है। मृतक का भाई सत्यम पढ़ाई कर रहा है। मृतक के परिवार में अकेला सत्यम ही बचा है। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन में लगी है। गांव के लोगों का मानना है कि यह प्री प्लान मर्डर है। सीओ ने मृतक के भाई सत्यम से भी पूछताछ की है। लोगों का मानना है कि कहीं बाहर मार कर यहां लाकर डाल दिया गया है। पुलिस पूरे मामले में मृतक के भाई सत्यम की तहरीर पर अज्ञात के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कर लिया है।
ये क्या है पूरा मामला?
आज थाना रजबपुर के फैयाज नगर गांव में एक व्यक्ति अपने घर में संदिग्ध परिस्थितियों में मृत पाया गया। शव का पंचायतनामा भरवा कर पीएम हेतु भेज दिया गया है। अज्ञात के विरुद्ध धारा 302, 201 आईपीसी के तहत मुकदमा दर्ज हो गया है।
ठीक है।
अब मुझे दीजिए इजाजत। आप देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए Expressnewsbharat, जिद सच दिखाने की।